Hello everyone, my name is Kritika. Welcome to my channel Academic Gyaan. Friends, क्या आपको पता है इंडियन रूपी यानी भारतीय रुपए का सिंबल किसने डिज़ाइन किया था और कब किया था? कैसे लाखों हज़ारों डिज़ाइंस में से हमारे इंडियन rupee symbol को सेलेक्ट किया गया था? आइए इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं। गाइस, 5 मार्च 2009 के दिन इंडियन गवर्नमेंट ने एक कॉन्टेस्ट अनाउंस किया था। कॉन्टेस्ट था इंडियन रूपी के लिए एक डिज़ाइन तैयार करने का, जिसे उसके सिंबल के तौर पे अपनाया जा सके। 2010 के यूनियन बजट के दौरान उस समय के union finance minister Pranab Mukherjee ने कहा कि जो साइन इंडियन रूपी के सिंबल के तौर पे चुना जाएगा वो इंडियन इथोस एंड कल्चर से जुड़ा होना चाहिए, उससे इंडिया के इथोस एंड कल्चर्स रिफ्लेक्ट होते हों, झलकते हों, वो डिज़ाइन ऐसा होना चाहिए। उस कॉन्टेस्ट से 3331 रिस्पॉन्सेज आए, जिसमें से केवल 5 को शॉर्टलिस्ट किया गया। इन पांचों को आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। आखिरकार Union Council of Ministers of India की दो मीटिंग्स के बाद 15 जुलाई 2010 को इंडियन rupee symbol के लिए एक डिज़ाइन सेलेक्ट किया गया और वो डिज़ाइन था Uday Kumar dharmalingam का। उदय कुमार के अकॉर्डिंग उन्होंने ये डिज़ाइन इंडियन ट्राइकलर के बेसिस पे यानी हमारे प्यारे तिरंगे के बेसिस पे बनाया था। Uday Kumar dharmalingam का जन्म 1978 में तमिलनाडु इंडिया में हुआ था। जब उदय कुमार ने ये डिज़ाइन तैयार किया था उस वक्त वो industrial design centre of IIT Bombay में पीएचडी के एक स्टूडेंट थे। अभी करेंटली वो head of department of design in IIT Guwahati में हैं सिंस 2018। अब हम थोड़ा सिंबल के बारे में जान लेते हैं। Indian rupee symbol Devanagari letter र और रोमन कैपिटल लेटर आर का कॉम्बिनेशन है। दोनों ही लेटर्स इस तरीके से चुने गए हैं कि इंडियंस और इंटरनेशनल यूजर्स सबके लिए मीनिंगफुल हो। जैसे र स्टैंड करता है हिंदी में रुपया के लिए और आर इंग्लिश में रूपी के लिए। इसके अलावा दो हॉरिजॉन्टल लाइंस इक्वल का साइन बनाते हैं जो कि भारतीय तिरंगे की याद दिलाते हैं। इस कॉन्टेस्ट को जीतने पर उदय कुमार को 2.5 लाख रुपए का इनाम दिया गया था। Indian currency notes and coins से रिलेटेड कुछ ऐसे सुपर Interesting Facts हैं जिन्हें शायद ही आप जानते हो। Like the highest denomination currency notes in Indian history is not rupees two thousand, it was ten thousand. जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। Indian currency का सबसे ज़्यादा वैल्यू वाला नोट दस हज़ार रुपये का था। इन हाई वैल्यू नोट्स को सबसे पहले 1938 में और फिर 1954 में प्रिंट किया गया था। इसे दो बार डिमोनेटाइज भी किया गया, पहले 1946 में और फिर 1978 में, जब फाइनली इसे सर्कुलेशन से हटा लिया गया।
साथ ही फ्रेंड्स, एक एक हज़ार रुपये के नोट की प्रिंटिंग कॉस्ट सिर्फ तीन रुपया था, जबकि दस रुपये के एक सिक्के की मिंटिंग कॉस्ट छः रुपये दस पैसे है। साथ ही यह अनुमान भी लगाया गया है कि दो हज़ार रुपये के नोट की प्रिंटिंग कॉस्ट एक हज़ार रुपये के नोट के प्रिंटिंग कॉस्ट से कम है। तो ये कुछ जानकारी थी हमारे इंडियन rupee symbol के बारे में। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करें। Thank you for watching.